हेलो फ्रेंट्स ऑप्रेशन्स रिसर्च के लेक्शन नमबर 16 में आपका स्वागत है इस प्रॉब्लम में हमने पिछले ही प्रॉब्लम को कंटिनीव किया है लेकिन हमने मेथड बदल दिया अब हमारा जो मिनिम्म बेसिक फीजिबल सॉलुशन हम फाइंड करेंगे लेकिन हम लिस्ट कोस्ट मेथड की बात कर रहे हैं लिस्ट कोस्ट मेथड करने का मतलब सीधा है कि हमारे जो फैक्टरी में प्रोडक्शन है जो 50-100-150 के है और रिटेल एजनसी 12345 इन पाचों ही रिटेल एजनसी में ट्रांस्पोर्टिशन कोस्ट दिया हुआ है सेल वैल्यू के रू जो सबसे नस्रिकी रिटेल स्टूर हो जहां पर कोस्ट हमारा सबसे कम हो पर युनिट उसको पहले सप्लाइ करेंगे तो यह जो कॉंसेप्ट है इसी concept को ध्यान में रखते हुए, यह हमारा balance problem है, जो पिछले लेक्षर में भी देखा था, पिछले लेक्षर में नॉर्थ वेस्ट कॉर्णर मेथड से हमने find भी किया था, transportation cost, लेकिन अब हम method बदल रहें, तो देखते हैं कि कोई असर पड़ता है कि रही, सबसे पहला काम है क पोटल हम agency और factory के transportation cost को देखेंगे, तो सबसे पहला distribution हमारा पहले में ही मिल गया, अब इसको हम सबसे पहले distribute करेंगे, इसको क्या distribute करेंगे, यह देखना होगा कि capacity हमारे पास factory 1 की है 50, लेकिन retail agency 1 का demand है 100, तो 100 demand से क्या मतलब हमारे पास capacity सिर्फ 50 का है, इसका मतलब है कि यह यहां पर हम 50 को supply कर देंगे, और जो ही 50 supply करेंगे, यह स्वभाविक है कि कटके हमारा सिर्फ 0 बच जाएगा, अब इस factory के product को हम कहीं भी किसी भी और दूसरे agency को supply नहीं कर सकते हैं, क्योंकि already हमने 50 supply कर दिया, और यहां पर जो हमारा demand था, यह अब हो गया है 50, क्योंकि 50 का already हमने supply कर दिया, अब दूसरा कौन सा retail store को supply करें, तो यहां पर scanning करना होगा, हम देखेंगे, सबसे list cost क्या है, तो दूसरे में हमारा यह 5th retail store का भी cost minimum है, हमारे पास यह भी minimum है, तो sequencer हम चले, पहले हमने इसको allog किया, अब इसको allocate करेंगे, इनका demand क्या है, इनका demand है 40, औ और हमारे पास अब factory 1 की capacity निल हो गई है, यह तो 0 हो चुका है, तो अब हमें इस से supply देना होगा, तो factory 2 की capacity है 100, इनका demand 40 है, इसका मतलब है कि यहां पर जो हम इसको demand fulfill करेंगे, यह complete 40 का कर देंगे, यह 40 हो जाएगा 0, और यहां पर remaining हमारे पास बचता है 60 item, अब 60 unit बचता है, अब तीसरा कौन सा sell होगा, किसको हम supply करेंगे, तो फिर से हम minimum cost देखेंगे, minimum cost हमारा क्या है, retail agency number 3, और retail agency number 3 को हम supply किस से कर दे सकते है, factory number 3 से इस से तो नहीं दे सकते है, तो इसको, इसका demand है 50, तो 50 हमें इनका demand यहां fulfill करेंगे, अब इनका demand 50 अगर हम fulfill कर दिये, तो यह हो गया 0, और यहां पर हमारे पास remaining बचता है 100, अब देखें, retail agency का पूरा requirement ही 50 का, 50 हमने supply कर दिया, मतलब इस पूरे column में आप कोई requirement ही नहीं है, तो वो हमारा complete हो जाता है, इनको 40 का demand था, 40 हमने fulfill कर दिया, तो यहां भी हम कोई requirement नहीं है, अब हमारे पास अभी बचा हुआ 1, 2, 3, 4, 5, 6, अब कुछ हमारे पास item भी बचे हुए है, अब कुछ demand भी है, कुछ requirement भी है, तो अब जरा साथ देखें कि इसमें सबसी minimum क्या है, 20, 12, 24, 14, 33, 23, 12 है, तो इस 12 को हम supply करेंगे, 12 का demand क्या है 60, तो 12 का demand अगर 60 है, तो क्यों नह 60 हमारा हो जाएगा 0, और ये 60 भी 0 हो जाएगा, तो 60 का यो ही हम supply करेंगे, ये हमारा पूरा row disable हो ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इनका requirement 60 क्या था, वो 60 हमने fulfill कर लिया है, और साथ में हमारा row भी complete हो गया है, तो इसका मतलब इस column का भी demand fulfill हो गया, इस row का भी demand fulfill हो चुका है, 60 और 40, 100 complete हो गया है, अब हमारे पास factory no.3 का, अभी 100 unit बचा होगा है, और supply हमको करना है हमारे पास, कहां कहां हम supply कर सकते हैं, retail store 4 को कर सकते हैं, retail store agency 1 को कर सकते हैं, 1 को, अभी हम कितना supply कर सकते हैं, 50, 50 का demand इनका remaining बचा हुआ है, तो 50 का demand हमें इनको fulfill करेंगे, जो ही 50 करेंगे, ये 0 हो जाएगा, अब इस पूरे column का demand complete हो गया है, अब इसके बाद हमारे पास remaining यहां भी, घट जाएगा 50, अब हमारे पास सिर्फ एक ही agency बसता है, agency number 4, और इनको supply हम करेंगे, इनका demand है 50, 50 supply है, इसका मतलब इनको हम कर देंगे, 50 का supply, ये हमारा minimum cost में हम क्या कर सकते हैं, वो हमने दिखाया, हमने क्या किया, सबसे पहले पूरे transportation cost को हमने scan किया, जो सबसे minimum था, उनको हमने supply किया, अगर tie होता है, दो-तीन अलग-अलग sell में same value है, same cost है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, row 1 से सुरू किया, तो 1 को दिया, फिर 2 को की दिया, फिर 3 को दिया, इसके बाद उसके upper minimum limit में जाएंगे, मतलब इससे list cost, जब ये तीनो minimum को हमने complete कर दिया, तो उसके बाद list cost हमने देखा कि अब कहां दिया जा सकता है, तो हमारे पास list cost उसके बाद आता है, 12, 12 को supply किया, फिर 14 को supply किया, उसके बाद हमने 23 को supply किया, हमारा काम complete हो गया, अब जड़ा साथ देखिए कि cost आएगा कितना, तो जो northwest corner method में हम बनाए थे, पिछले class में, आपको याद होगा, वो था 4420 रूपीज है, इनका cost क्या होगा, तो cost कैसे हम find करेंगे, 15 into 1, 50 into 1, plus, इस बाद मा और कोई supply नहीं है, यहाँ पह, 40 into 1, 40 into 1, plus, 60 into 12, 60 into 12, plus, 50 into 1, into 1, इसको bracket में हम करते जा रहे हैं, ताकि हमको process order भी याद रहे है, कोई confusion नहीं हो, 50 into 1, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, यह अभी बचा हुआ, ठीक है, कोई बात नहीं, order 50 into 14, plus, 50 into 23, यही हमारा total cost आएगा, list cost मेथड से, अब total cost कीतना होगा, यह equal to 50, plus 40, plus 600, plus 50, plus 50 into 14, 700, plus 23 into 50, 1150, यही total cost आता है, अब इस cost को हम जोड ले अगर, 1150, plus 7, 1850, 19, 62500, और 2590, 2590, 50, 40, 90, 690, plus 740, 740, and 7, 1440, 14, 11, 25, 90, तो यह complete cost आया, आपने देखा होगा, कि जो हम, यही problem, solve हमने किया था, Northwest Corner Method से, तो हमारा cost आता था, 4420, 4420, और यही minimum cost है, 2590, मतलब, 2590 में minimum हमारा transportation cost में distribute किया जा सकता है, अब इसमें दो बातें आती हैं, कि मान लेते हैं, agency ने तो बहुत चालाकी से काम किया, कि सबसे minimum cost जो है, वहाँ पर supply दे दी जाए, लेकिन practical problem क्या होती है, कि जब minimum cost की हम सिर्फ बात करें, तो सभाविक्त है, कि factory के जो सबसे करीब होगा, वहाँ cost ज्यादा हो, आसान होगा, कम होगा, तो factory के near about तो supply हो जाएगा, लेकिन दूर के retail store पर हम बारा माल पहुचेगा नहीं, तो वैसे business का expansion नहीं हो सकता, तो ये भले ही cost कम है, लेकिन overall जब हम business point of view से देखेंगे, तो हमारा product तो हर जगा जहाँ पहुचना चाहिए, हर agency पहुचना चाहिए, यहाँ भी पहुच रहा है, लेकिन जहाँ पर हमारा cost ज्यादा है, वहाँ पर सबसे last में जा रहे हैं, तो last में जा रहे हो सकता हमारा item कम होगा supply हो, लेकिन बड़े complex problem है, यहाँ पर यहीं product की बात हमने किया, अगर अलग-अलग product हो, अलग-अलग item हो, अलग-अलग demand हो, वैसी स्थिती में हर समय least cost method ही applicable होगा, यह नहीं का सकते, तो हम northwest corner method से भी हमने इस problem का solution निकाला था, और एक निश्ची तो cost 4420 रूपीज आया था, list cost method से हमारा 2590 में ही यह काम हो जाता है, लेकिन इसमें एक और method है, जिसको हम WAM method करते हैं, तो WAM method पर हम अगले lecture में discussion करेंगे, वीडियो लंबा नहीं करते हैं, इसको हम आशा रखते हैं कि आप समझ गए होंगे, इस concept का सीधा मतलब है कि minimum cost में distribution हो जाए, हमारा product distribute हो जाए, तो ऐसी स्थिति में हम list cost method का इस्तमाल कर सकते हैं, फिर Northwest corner method भी है, और तीसरा WAM method पर discussion में अगले lecture में करेंगे, इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद.